नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे SBI mutual fund की एक शानदार स्कीम के बारे में, जहां हम SIP के थ्रू हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं SBI mutual fund की इस स्कीम के बारे में और उसके बाद हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि कैसे आप दो हज़ार रुपये की मंथली SIP स्टार्ट करके एक दशमलव चार करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। इस स्कीम का नाम है SBI Bluechip fund direct plan. यह एक लार्ज कैप फंड है जो बड़े साइज की कंपनियों के स्टॉक्स में पैसे इन्वेस्ट करता है। इसी कारण large cap funds share market के उतार चढ़ाव में भी बहुत ज्यादा वॉलेटाइल नहीं रहते हैं। इसलिए इन फंड्स में अन्य दूसरी कैटेगरी के इक्विटी फंड्स के मुकाबले निवेश ज्यादा सेफ रहता है। जब से ये स्कीम स्टार्ट हुई है, यानी जनवरी 2013 से लेकर अब तक, इस स्कीम ने काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। अगर किसी ने इस स्कीम में 10 साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए थे तो वो आज चार लाख पचपन हजार रुपए हो गए हैं। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में 10 साल पहले 2000 रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज पाँच लाख सत्रह हजार रुपए हो गए होते। दोस्तों, अगर आप हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में एक बड़ा फंड तैयार करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये स्कीम आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकती है। इस स्कीम में इन्वेस्ट करके आप किसी भी एफडी और आरडी से ज्यादा रिटर्न पा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, Share Market से जुड़े रिस्क इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में भी होते हैं, इसलिए आपको अपनी रिस्क प्रोफाइल देखकर ही निवेश करना चाहिए। अगर मैं बात करूं SBI bluechip fund की होल्डिंग्स की, तो इस फंड की टॉप होल्डिंग्स है HDFC bank, ICICI bank, ITC, Infosys, Larsen and Toubro, Reliance Industries, Bajaj Finance, Page Industries, Mahindra and Mahindra, Britannia Industries आदि। यानी इस फंड ने इन कंपनीज के शेयर्स में अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है। दोस्तों, अगर हम इस स्कीम के रिटर्न की बात करें तो इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न पंद्रह दशमलव दो आठ प्रतिशत का है। इस स्कीम का 10 साल का रिटर्न सोलह दशमलव तीन सात प्रतिशत का है और इस स्कीम का 5 साल का रिटर्न बारह दशमलव नौ नौ प्रतिशत का है। अगर हम पिछले तीन साल का रिटर्न देखें तो पिछले तीन साल में इस स्कीम ने सत्ताईस दशमलव एक आठ प्रतिशत रिटर्न दिया है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है चौबीस दशमलव छह चार प्रतिशत का। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के जरिए पाँच सौ रुपये और लंपसम पाँच हजार रुपये कर सकते हैं। यानी आप इस स्कीम में पाँच सौ रुपये के छोटे से अमाउंट से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस फंड का एनएवी अभी चौहत्तर दशमलव तीन नौ रुपये चल रहा है। इस स्कीम का फंड साइज छत्तीस हजार आठ सौ छिहत्तर करोड़ रुपए का है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस फंड में निवेश किए हुए हैं।
इसका एक्सपेंस रेशियो है शून्य दशमलव आठ नौ प्रतिशत का। दोस्तों, अगर हम बात करें इसके फंड मैनेजर की, तो मिस सोहिनी अंदानी इस फंड को जनवरी 2013 से हैंडल करती नजर आ रही है, यानी ये इस फंड के साथ पिछले 10 सालों से जुड़ी हुई है, जो एक काफी पॉजिटिव बात है इस फंड के लिए। ये तो बात हुई इस स्कीम की डिटेल्स की। आगे इस वीडियो में हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में एक साथ एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा कितने साल में कितना हो जाएगा, या फिर अगर आप इस स्कीम में दो हज़ार रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा। दोस्तों, सबसे पहले हम एक लाख रुपए की लंपसम इन्वेस्टमेंट को कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पर हमने रिटर्न माना है पंद्रह प्रतिशत का, जो कि इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि म्यूचुअल फंड में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती है। यहाँ पर हम पंद्रह प्रतिशत का रिटर्न सिर्फ कैलकुलेशंस के लिए मानकर चल रहे हैं और आने वाले टाइम में ये पंद्रह प्रतिशत से कम या ज्यादा हो सकता है। अगर आप इस पैसे को पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है पंद्रह प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक लाख एक हजार एक सौ छत्तीस रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो दो लाख एक हजार एक सौ छत्तीस रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को दस साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है पंद्रह प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा तीन लाख चार हजार पाँच सौ पचपन रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो चार लाख चार हजार पाँच सौ पचपन रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को बीस साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है पंद्रह प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा पंद्रह लाख छत्तीस हजार छह सौ चौवन रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो सोलह लाख छत्तीस हजार छह सौ चौवन रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को तीस साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है पंद्रह प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा पैंसठ लाख इक्कीस हजार एक सौ अठहत्तर रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो छियासठ लाख इक्कीस हजार एक सौ अठहत्तर रुपये होंगे। इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर एक साथ एक लाख रुपए इन्वेस्ट करके तीस साल में छियासठ लाख रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में दो हज़ार रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा। यहाँ पर हमने रिटर्न एक्सपेक्ट किया है पंद्रह प्रतिशत का, जो कि इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न है।
अगर आप इस SIP को पाँच साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है पंद्रह प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा उनसठ हजार तीन सौ तिरसठ रुपये का। एक लाख बीस हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो एक लाख उन्यासी हजार तीन सौ तिरसठ रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को 10 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है पंद्रह प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा तीन लाख सत्रह हजार तीन सौ पंद्रह रुपये का। दो लाख चालीस हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो पाँच लाख सत्तावन हजार तीन सौ पंद्रह रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को 20 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है पंद्रह प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा पच्चीस लाख इक्यावन हजार नौ सौ दस रुपये का। चार लाख अस्सी हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो तीस लाख इकतीस हजार नौ सौ दस रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को 30 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है पंद्रह प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए का। सात लाख बीस हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो एक दशमलव चार करोड़ रुपए की होगी। इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर दो हजार रुपये महीना से SIP शुरू करके तीस साल में सात लाख बीस हजार रुपये जमा करके एक दशमलव चार करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, यह इस फंड में निवेश की सलाह नहीं है। म्यूचुअल फंड में निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है, इसलिए निवेश से पहले अपने एडवाइजर से परामर्श कर ले। अगर हम कुछ और लार्ज कैप म्यूचुअल फंड्स की बात करें तो वो है Mirae Asset large cap fund, Canara Robeco blue chip equity fund, Nippon India large cap fund, Baroda BNP Paribas large cap fund, ICICI Prudential blue chip fund आदि। ये सारे लार्ज कैप फंड्स भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो आपको ये प्लान कैसा लगा और इसमें इन्वेस्टमेंट के बारे में आपकी क्या राय है, इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा आप कौन से म्यूचुअल फंड्स के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के तीन तरीके होते हैं। पहला फंड कंपनी की वेबसाइट, दूसरा ब्रोकर के थ्रू और तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। अगर आप मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो Upstox का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करके डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।